हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है Shamli's Creativity में। कहते हैं लोग कि aaina सच बोलता है, वही दिखता है जो होता है, क्योंकि aaina झूठ नहीं सच बोलता है। अगर इश्क में हारे हुए आशिक से पूछो aaina क्या होता है, उसका एक ही जवाब होता है, aaina और दिल एक समान होता है, जिसकी ज़िंदगी में बस टूट के बिखर जाना ही लिखा होता है। लेकिन आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं क्या इश्क विश्क के चक्कर में पड़ गई। जी नहीं, आज मैं पुराने से इस आईने को एक नया रूप देना चाहती हूँ। तो इस आईने की खूबसूरती बढ़ाने के लिए मैंने इसमें कुछ एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। ये aaina मेरे पास काफ़ी दिनों से ऐसे ही रखा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना आज इसे एक नया रूप दिया जाए। तो मैंने इसे अपने छोटे से गार्डन में रखा था। अब मैं सोच रही हूँ कि इसमें कुछ कलर ऐड करूँ, तो मैंने इसमें पिंक, ऑरेंज, ब्लू, रेड और ग्रीन कलर का यूज़ किया है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मैंने इसमें जो कलर का यूज़ किया है वो है रेड, ग्रीन, ब्राउन कलर का यूज़ किया है और थोड़ा सा पिंक और ऑरेंज कलर का यूज़ किया है। अब ये देखिए, आपको दिख रहा होगा इसमें कि ये जो aaina है वो काफ़ी पुराना सा है, इसलिए मैंने उसमें कुछ नया सा कांच डालने की नहीं सोची। मैंने बस उसे ये सोचा कि उसको थोड़ा सा कलरफुल बनाकर तो बस इसे गार्डन में हैंग करना है। तो इसके लिए मैंने ज़्यादा इसमें कुछ और ऐड नहीं किया है, सिर्फ मैंने इसमें पेंट ही किया है। लेकिन ये पेंट होने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो आप देखिए मैंने इसे कितने सुंदर तरीके से कलर किया है। अब हमारा aaina बनके तो रेडी हो गया है, लेकिन तो भी मुझे इसमें कुछ कमी महसूस हो रही थी, तो मैंने इसमें छोटे-छोटे येलो कलर के डॉट्स बनाए हैं। तो ये डॉट्स बनाने के बाद इस आईने की खूबसूरती और बढ़ गई।
तो मेरा ये aaina बनकर रेडी हो गया है और मैंने इसे अपने छोटे से गार्डन की दीवार पर टंगा दिया है। अगर आपको मेरा ये डीआईवाई पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.